Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में मैटिक के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैटिक का 2021 काफ़ी ही अच्छा, काफ़ी ज़बरदस्त गुजरा हुआ है, तो 2022 में मैटिक कैसा परफॉर्म कर सकता है और इसके अलावा जैसे कि इसके टेक्निकल एनालिसिस और भी कुछ ज़रूरी अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन जो कि मैं इस वीडियो में आपको शेयर करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो पे बने रहना, स्किप मत करना, पूरी वीडियो को अच्छे से देख लेना ताकि सब कुछ आपको एक एक डिटेल समझ में आ जाए। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करने के बाद से आपको इस तरह के जो भी ज़रूरी अपडेट है मार्केट से रिलेटेड, हर तरह के इन्फॉर्मेशन मेरे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। तो चलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो, पहले तो इन्होंने एक यहाँ पे स्टेटमेंट वगैरह जो है शेयर किया हुआ है इसके इसको मतलब परफॉर्मेंस को लेकर। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पे दस हज़ार जो है न्यू एनएफटी कलेक्शंस हो चुके हैं अभी तक। उसके अलावा 15 बिलियन टोटल एसेट्स मिंटेड हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो 80 प्लस एक्टिव गेम्स हो गए हैं, 2.5 बिलियन एनएफटी ट्रेडिंग वॉल्यूम्स हो गए। तो ये सब फ्रेंड्स जो इन्होंने अपना शेयर का स्टेटमेंट वगैरह, इससे भी बहुत सारा चीज़ समझने को आता है कि भाई जो मैटिक है अगर आपने इसे होल्ड कर रखा है तो आप एक्चुअली मैटिक काम कैसा कर रहा है। जैसे कि शेयर बाज़ार में आप किसी अगर कंपनी का शेयर ले रखे हो, चाहे किसी बैंक का ही ले रखे हो, अगर बैंक का बिजनेस अच्छा चल रहा है, मान लो आपके पास एक्सिस बैंक ही है या पीएनबी बैंक ही है और उसका बिजनेस काफ़ी अच्छा चल रहा है, अच्छे अच्छे कोलेबोरेशन कर रहा है, अच्छे अच्छे नए स्कीम ला रहा है, तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं बिजनेस डेवलप होगा तो बिजनेस जितना ही बढ़िया होगा उतना ही ग्रोथ होगा, उतना ही उसके शेयर मार्केट में उसके प्राइस में भी ग्रोथ देखने को मिलेगा और उतने ही ज़्यादा लोग और अट्रैक्ट होकर उसके शेयर को परचेज करना शुरू करेंगे उसके बिजनेस को देखते हुए। तो उसी तरह से फ्रेंड्स डिजिटल, डिजिटल मार्केट, मार्केट जो भी ये सब डिजिटल कॉइन है, करेंसीज है, तो फ्रेंड्स इनका भी अपना अपना प्रोजेक्ट होता है, अपना अपना कुछ काम होता है और जितना अच्छा इनका प्रोजेक्ट चलता है, जितना अच्छा इनका काम चलता है, उस तरह से इसके प्रति जो भी नए इन्वेस्टर हैं या फिर जो ट्रेडर हैं वो अट्रैक्ट होना शुरू हो जाते हैं और इसका जो मतलब क्या कहते हैं स्टॉक सॉरी शेयर वगैरह है, जो भी इसको मतलब परचेज करके अपना वॉलेट में डालने लगते हैं, होल्डिंग बढ़ाने लगते हैं, जो पहले से भी वो भी होल्डिंग बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आपको यहाँ पे एक और चार्ट देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स इस चार्ट को आप देखो अगर, तो यहाँ पे ऊपर में फ्रेंड्स लिखा हुआ है कि total addresses on popular blockchain platforms. तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि एक नंबर पे आपको यहाँ पे पॉलीगॉन देखने को मिल रहा है और यहाँ पे आपको उसके नीचे एवलांच है, फैंटम है, बीएससी है, नियर है, फ्लो है, इस तरह से सब कुछ है। लेकिन सबसे पहले आपको पॉलीगॉन देखने को मिला है। अगर ग्रोथ की बात करें तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा ग्रोथ भी इसी का है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स ऊपर में मैंने चार्ट को हाईलाइट यहाँ पे किया हुआ है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से और भी बहुत सारे छोटे छोटे अपडेट हैं जो कि काफ़ी काम के हैं, जिससे कि एक अंदाज़ा लग जाता है, एक अनुमान लगता है कि इसका आने वाला फ्यूचर कैसा रहेगा। इसलिए मैं आपको इस तरह के वीडियो जो भी अपडेट है, कोई किसी भी अपडेट को मिस नहीं करता हूँ, सारे के सारे अपडेट आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। तो चलो फ्रेंड्स और थोड़ा सा हम लोग नीचे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये लोग जो डिफाई कॉन्ग्रेचुलेशंस ये सब जो था, इसको मैंने कल अपने वाले जो कल मैंने मैटिक का वीडियो सॉरी डाला था उसमें बता दिया था। तो फ्रेंड्स अभी अपडेट जो है वो ख़त्म नहीं हुआ है, अभी बहुत सारा अपडेट है, तो चल चलिए एक एक करके सारे देखते हैं।
तो फ्रेंड्स वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, तो चलो अब यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एक नई अपडेट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो, इसे मैंने हाईलाइट कर दिया है। G G dApp is now open to the world, our new open beta is live in O X Polygon. तो फ्रेंड्स एक ये है, उसके बाद नीचे और आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैंने अभी एक डाटा शेयर किया था उसी का फ्रेंड्स है, और यहाँ पे कुछ ऊपर में थोड़ा बहुत और अपडेट है, तो इसे फ्रेंड्स आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आते हैं तो फ्रेंड्स ये जो पेसर वाला आप यहाँ पे देख रहे हो, इसे मैंने कल के वीडियो में बता दिया था और यहाँ भी मैं हाईलाइट कर दिया हूँ, तो आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स अभी और भी अपडेट है, मैं सब कुछ आपको दिखाता हूँ। बात यह है कि फ्रेंड्स बहुत सारा इन्फॉर्मेशन रहता है, अलग अलग जगह से कलेक्ट करना पड़ता है, एक एक इन्फॉर्मेशन को फिर अरेंज करके आपको वीडियो में मैं प्रोवाइड करता हूँ, तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो चलो फ्रेंड्स बाकी जो भी और अपडेट्स है मैं सब कुछ आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे ये जो है सोलह घंटा पहले का अपडेट है फ्रेंड्स, और फिर एक ये नई अपडेट देख सकते हो फ्रेंड्स। तो इस तरह से इसके आए दिन मैटिक के प्रोजेक्ट वगैरह बहुत सारी चीज़ आते रहते हैं, जिस कारण से ये फ्रेंड्स टॉप ट्वेंटी टोकन में से एक है। और इसका पॉपुलैरिटी जो है फ्रेंड्स आप खुद समझ सकते हो, आप खुद इसको होल्ड किए होंगे या फिर इसको लेने का सोच रहे होंगे अगर आपसे मिस हो गया होगा। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे जो ये अपडेट है फ्रेंड्स, ये बहुत काम के अपडेट है, इसे मत मिस करना फ्रेंड्स। ये देख लो सैंड बॉक्स के साथ पॉलीगॉन का कोलेब्रेशन जो है गेमिंग के लिए, आपको पता होगा सैंड बॉक्स जो है गेम वगैरह बनाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पढ़ सकते हो, this year is crazy for Sandbox game but two thousand twenty two seems to be N sorry seems to be even bigger. तो फ्रेंड्स जैसा देख सकते हो कि सैंड बॉक्स इस साल कितना अच्छा परफॉर्म किया। लास्ट के दो तीन मंथ मंथ का अगर ग्रोथ आप देखो, दो मंथ नवंबर दिसंबर का, तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया है। और यहाँ पे बोल रहा है कि दो हज़ार बाईस जो है और भी अच्छा होगा इसके लिए। अब यहाँ पे फ्रेंड्स और पढ़ सकते हो, Sand received positive feedback on the initial alpha test. With that in mind, we can expect the migration to O X Polygon next year as a further step to better metaverse. तो फ्रेंड्स ये जो आ गया और यहाँ पे जो ये सैंड बॉक्स आ गया और जो पॉलीगॉन आ गया, तो फ्रेंड्स आप समझ सकते हो कि कितना अच्छा काम यहाँ पे चल रहा है इन लोगों का साथ में, और आगे चल के कितना ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है पॉलीगॉन को। तो चलो फ्रेंड्स एक ये अपडेट थी जो कि नई थी। तो फ्रेंड्स और यहाँ पे ये जो पेसर वाला, इसके अलावा फ्रेंड्स अब मैं आपको कुछ एक एक्सपर्ट हैं जिन्होंने इसके फ्यूचर को लेकर कुछ प्राइस का एस्टिमेट बताया है, उनको क्या लगता है कि इसका प्राइस कहाँ तक जा सकता है। वैसे तो आपको पता है ये आपको crypto market है, यहाँ पे कभी भी कुछ भी हो सकता है, किसी का भी प्राइस रातों रात कुछ कहीं पर हो सकता है। बट फिर भी जिस टोकन या कॉइन के पास अच्छा प्रोजेक्ट है, उसके में अच्छा पोटेंशियल, तो उसके में जो एस्टिमेट एस्टिमेशन होता है या प्रोबेबिलिटी जो लगता है प्राइस का या फ्यूचर का, तो वो कहीं ना कहीं सही लगता है, सटीक लगता है, और उससे ज़्यादा का भी आप उम्मीद कर सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स उसको एक बार हम लोग चार्ट को जो है देख लेते हैं, और उसके अलावा जो मैं टेक्निकल का बात कर रहा था वहीं पर आपको क्लियर हो जाएगा, और भी कुछ अपडेट है छोटा मोटा वो भी सब कुछ दिखा देता हूँ आपको।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है this analyst top price target for Matic will shock you, आपको अचंभा में डाल देगा। तो चलो फ्रेंड्स इसे हम लोग एक बार ओपन करके देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या है इनका अपडेट, इनका क्या मानना है, कितना प्राइस जा सकता है। बिकॉज ये सब जानना जरूरी होता है फ्रेंड्स, क्योंकि हम लोग मैटिक होल्ड करके रखे हुए हैं या फिर मैटिक लेने का सोच रहे हैं तो अपॉर्चुनिटी मार्केट में मिलते रहता है, बट थोड़ा बहुत जानते हैं इसके बारे में। तो चलो फ्रेंड्स यहाँ पे आगे तो आप देख लो कुछ की पॉइंट इन्होंने डाला हुआ है, जैसे कि Matic new all time high is another soon coming, इस तरह से और भी कुछ अपडेट है। उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग नीचे आते हैं, हम लोग मेन मेन चीज़ जो काम का फ्रेंड्स उसे हम लोग देखेंगे, बाकी पूरा डिटेल में हम लोग नहीं पढ़ेंगे फ्रेंड्स। तो जैसा कि आपको पता है फ्रेंड्स इस बार मैटिक कितना बनाया था, तो यहाँ पे after reaching all time high back in May, तो फ्रेंड्स देख सकते हो मई में जो मैटिक का ऑल टाइम हाई था वो इतना डॉलर के करीब था। उसके बाद से इसका जो लो वगैरह बात हो रहा है तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो, और जो अक्टूबर में था फ्रेंड्स तो यहाँ पे टू डॉलर के करीब में चल रहा था। उसके बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो but since that slide found its way to its latest all time high on December 27। तो जैसे दिसंबर 27 में फ्रेंड्स इसने ऑल टाइम हाई बनाया, जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। और द सपोज्ड इथेरियम किलर, और इसको इथेरियम किलर के तौर पे देखा गया, जो कि आपको पता है फ्रेंड्स इथेरियम के ब्लॉकचेन पे काम करता है matic token जो है। और उसके बाद से फ्रेंड्स लास्ट ईयर से इसको देख सकते हो 13,600% का ग्रोथ देखा गया है, जो कि काफ़ी इंप्रेसिव रहा। उसके बाद से फ्रेंड्स अब नीचे आते हैं, तो फ्रेंड्स ये जो ग्राफ है जो मैं टेक्निकल का बात कर रहा था, तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ये जो मिल जाता है ग्राफ, इसको मैं एक बार ओपन करता हूँ या फिर जूम करता हूँ, देखता हूँ कैसे हो पाता है कि नहीं हो पाता है। फ्रेंड्स इस ग्राफ को थोड़ा आप अच्छे से एक बार देख लो। और यहाँ पे फ्रेंड्स इन्होंने क्या बोला है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हो मैटिक 2021 से 2022 का जो परफॉर्मेंस है ये वाला एक चीज़ देख लो। और ये जो सिनेरियो फ्रेंड्स इसने बनाया है ये वाला जो यहाँ से इतना जो बुल रन इसका चला है, इस चीज़ को थोड़ा अच्छे से एक बार देख लो, अभी सब कुछ समझ में आ जाएगा। उसके बाद से अब इसको थोड़ा जूम करते हैं, तो फ्रेंड्स इसे अब देख लो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक चीज़ सिमिलर दिखा होगा, ये जो बना हुआ है सेम बना हुआ था मैटिक में, ये वाला भी बुल रन सेम बना था, ये जो था ये भी सेम था। आप देख लो फ्रेंड्स जो इसको जिसको मैंने बताया सब कुछ सेम है। तो फ्रेंड्स यहाँ के बाद आपको आगे ग्राफ नहीं दिख रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स अभी मैटिक एक साल में ही काफ़ी परफॉर्म किया है। इसके ऊपर का जो ग्राफ है अब ये बनता हुआ दिखेगा कि कितना बनता है कितना नहीं बनता है। तो फ्रेंड्स ये था इथेरियम मैटिक का और यहाँ पे था बगल में इथेरियम का। तो फ्रेंड्स इथेरियम से इन्होंने कंपेयर किया है मैटिक को। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो इथेरियम ने जब ऐसा बनाया था तो लगभग 4.2 का यहाँ पे जो रेंज है इसको फ्रेंड्स टच किया था 2017-18 के करीब में, इसीलिए यहाँ पे टारगेट इन्होंने इस तरह का रखा हुआ है। तो चलो फ्रेंड्स अब ये था ग्राफ, अब थोड़ा हम लोग बैक करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम लोग आते हैं नीचे में और देखते हैं कि इन्होंने क्या एस्टिमेट लगाया है, कितना प्राइस जाने का इनको लग रहा है।
तो चलो फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आते हैं जल्दी जल्दी से, उसके बाद से देखते हैं। तो फ्रेंड्स एस्टिमेशन का बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ पे इन्होंने बोला है टारगेट जो है nine point nine zero four matic. तो फ्रेंड्स कल मुझे एक, एक ने बोला हुआ था जो सब्सक्राइबर थे कि मैटिक का प्राइस वगैरह, तो मैंने खुद से एक एस्टिमेट लगाया था, मुझे जितना लगा तो मैंने उनको बोला था कि पाँच डॉलर से दस डॉलर के बीच में जाते हुए दिखेगा। तो देख लो फ्रेंड्स, होपफुली यहाँ पे दस डॉलर यहाँ भी लिखा हुआ है इस एक्सपर्ट ने भी। तो चलो फ्रेंड्स ठीक है, उम्मीद करो कि ऐसा ही हो। उसके अलावा एक दो और छोटा अपडेट है उसे मैं दिखा देता हूँ, उसके बाद से बस आज के लिए मैटिक के लिए इतना ही होगा। मैटिक से रिलेटेड और भी कोई भी छोटा से छोटा अपडेट मिलेगा तो मैं आप तक पहुँचाऊँगा, ताकि किसी भी अपडेट को मिस करने से घाटा हो सकता है फ्रेंड्स। एक एक न्यूज़, एक एक इन्फॉर्मेशन हर कॉइन के बारे में जानकारी रखना जरूरी होता है crypto market में, क्योंकि काफ़ी वोलेटाइल मार्केट है और बिना नॉलेज बिना जानकारी के आपको पता है कितना ज़्यादा लॉस हो सकता है, कभी भी मार्केट कहीं भी पहुँच सकता है, अपॉर्चुनिटी मिस कर सकते हैं हम लोग फ्रेंड्स। मान लो कोई बड़ी अपडेट आई है और हम लोग टाइम पर अगर बाई कर लेते हैं तो उस अपडेट के कारण से एक दो दिन में गजब का पंप देखने को मिल जाता है और अच्छा खासा प्रॉफिट लोग एक दिन दो दिन में बना लेते हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब लास्ट के एक से दो अपडेट जो बचे उसे देख लेते हैं, उसके बाद से काम यहाँ पे खत्म होते हुए दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे आप देख सकते हो क्वाइन बाजार में यहाँ पे जो है ये लिस्ट होने वाला है। आप फर्स्ट जनवरी 2022 को फ्रेंड्स 12 बजे दोपहर में जो है आपको पॉलीगॉन लिस्ट किया जाएगा क्वाइन बाजार में, जो कि एक इंडियन एक्सचेंज है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो, तो एक ये अपडेट थी फ्रेंड्स। उसके बाद से एक और जो अपडेट है आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो एक साल पहले जो आपको था ये मैटिक, तो फ्रेंड्स मैटिक का प्राइस आप देख सकते हो एक साल पहले कितना था आज ही के दिन, और अब फ्रेंड्स कितना है। तो फ्रेंड्स अब लगभग तीन डॉलर है और कहाँ उस time decimal zero one eight dollar के करीब में था। तो चलो फ्रेंड्स एक और शायद है उसे दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स अब गेनर की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको मैटिक देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे सत्ताईस दिसंबर 2021 का ये इन्होंने चार्ट वगैरह एक शेयर किया हुआ था जो कि एक साल का है। तो टॉप 15 गेनर्स इन 2021, तो जिसमें से मैटिक आपको पाँचवें नंबर पे दिख रहा है। और यहाँ पे फ्रेंड्स सैंडबॉक्स आपको दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने इस मेरे वीडियो को अच्छे से देखा है, किसी भी टॉपिक को इन्फॉर्मेशन को मिस नहीं किया है, तो आपको पता होगा सैंडबॉक्स गेम वगैरह का गेम बनाता है और मैटिक के साथ उसका कोलेबोरेशन हुआ है और दोनों साथ में मिलकर उस प्रोजेक्ट पर काम वगैरह कर रहे हैं। तो इसके इकोसिस्टम पे काम हो रहा है जिससे कि पॉलीगॉन को बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ भी देख लो, टॉप थ्री पे सैंडबॉक्स चल रहा है, टॉप फाइव पे मैटिक चल रहा है और दोनों साथ में है ही। तो आने वाला फ्यूचर दोनों के लिए कैसा होगा। तो चलो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक कर देना और मेरे इस चैनल पर नए हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि मुझे सपोर्ट मिले। बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। तो चलो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।